Hello friends, welcome to VILS-Tech Educations. Today is 8th of May 2020 और आप current affairs का वीडियो लेक्चर देख रहे हैं। इससे पहले मैं वीडियो को शुरू करूं, अगर आप हमारे चैनल पे नए मेहमान हैं तो मैं आपका स्वागत करता हूं और साथ ही आपसे आग्रह करता हूं कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही आप बेल बटन को ज़रूर दबाएं ताकि अपलोड होने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिल सके सबसे पहले। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करता हूं। पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने है। पहला प्रश्न आपके सामने, हाल ही में वर्ल्ड एथलेटिक्स डे कब मनाया गया? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है सात मई। सात मई को वर्ल्ड एथलेटिक्स डे का आयोजन किया गया था। ये डेट प्रतिवर्ष बदलता रहता है, ये कोई फिक्स डेट नहीं है कि सात मई को ही मनाया जाएगा। इंटरनेशनल एमेचर एथलेटिक्स फेडरेशन हर साल इस दिनांक को तय करता है कि हमें वर्ल्ड एथलेटिक्स डे कब मनाना है। तो इस वर्ष जो है वो सात मई को मनाया गया है, लेकिन मनाते वो लोग मई में ही है। मई का ही कोई सा भी दिन होगा जिस दिन वो वर्ल्ड एथलेटिक्स डे मनाएंगे और इसका तय जो है वो दिन का निर्धारण जो है वो इंटरनेशनल एमेच्योर एथलेटिक फेडरेशन ही करता है। इस दिन को मनाते क्यों हैं? इस दिन को मनाने का उपलक्ष्य यह है कि युवाओं के अंदर एथलीट्स की भावना को जागृत कराने के लिए और इसको प्रसार करने के लिए इस दिन का आयोजन किया जाता है। इसको सबसे पहली बार उन्नीस सौ छियानवे में मनाया गया था। इस प्रश्न से हमें इतनी जानकारी मिलती थी। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में young career award in nano science and technology से किसे सम्मानित किया गया था? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है प्रोफेसर सौरभ लोधा, जो कि आईआईटी बॉम्बे के हैं, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर डिपार्टमेंट से हैं। इनको यह अवार्ड वर्ष 2020 के लिए दिया गया था। अब ये अवार्ड देता कौन है? ये अवार्ड जो देता है वो है department of science and technology DST के द्वारा ये अवार्ड प्रतिवर्ष उन लोगों को दिया जाता है जो लोग नैनो साइंस या इस तरह की, की जो फील्ड है उसमें कुछ विशेष उत्कृष्ट कार्य करते हैं। इस वर्ष का अवार्ड प्रोफेसर सौरभ लोधा को दिया गया है, जो आईआईटी बॉम्बे में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के एक प्रोफेसर हैं।
अगला प्रश्न आपके सामने, हाल ही में सुरक्षित दादा दादी नाना नानी अभियान किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है नीति आयोग। नीति आयोग ने पीरामल फाउंडेशन के सहयोग से इस अभियान की शुरुआत की है। इस अभियान के तहत कोविड महामारी के दौरान निवारक उपाय व वरिष्ठ नागरिकों के साथ जीवन शैली पर जागरूकता देने के लिए इस अभियान की शुरुआत की है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में किसने इराक के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो इसका सही उत्तर है, तो सही उत्तर है इसका मुस्तफ़ा अल काधिमी काधिमी। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके सामने है, हाल में ही केंद्र सरकार ने किस ऐप के लिए आईवीआरएस सर्विस शुरू की है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है आरोग्य सेतु ऐप। आरोग्य सेतु ऐप के लिए केंद्र सरकार ने आईवीआरएस सर्विस शुरू की है। अब एक टर्म आया है आईवीआरएस। मैं आपको आईवीआरएस के बारे में बताता हूँ। आईवीआरएस की फुल फॉर्म होती है इंटरैक्टिव वॉइस रिस्पॉन्स सिस्टम। यह एक प्रकार की प्रणाली है जिसमें कंप्यूटर से मोबाइल का संबंध संभव होता है। इसके द्वारा एक कंप्यूटर व मोबाइल की एकीकरण करके कंप्यूटर से संवाद करने के लिए बहुत ही आसानी होती है। और मैं बता दूँ, इस ऐप के द्वारा जो आरोग्य सेतु ऐप को आईवीआरएस के साथ शुरुआत की गई है, इस आरोग्य सेतु ऐप को पूरे भारतवर्ष में लॉन्च कर दिया गया है। अब आप कोई भी फीचर फ़ोन, जो कीपैड वाला फ़ोन होता है, उससे या लैंडलाइन फ़ोन से भी आईवीआरएस के थ्रू इस ऐप्स के अपनी हेल्थ की जानकारी दे सकते हैं व कोरोना को फैलने में से रोकने के लिए सहयोग कर सकते हैं। यह मुख्यतः देश की ग्यारह भाषाओं में उपलब्ध है। इस प्रश्न से हमें इतनी जानकारी मिलती थी। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न, हाल में ही किस कंपनी के द्वारा I S C N chatbot launch किया गया है? तो इसका सही उत्तर है व्हाट्सएप के द्वारा। अब आपके सामने एक टर्म आया है I F C N chatbot. ये क्या चीज़ है? ये है इस, ये एक ये एक एप्लीकेशन है जो कि व्हाट्सएप पर गलत सूचना के प्रसार को रोकने के लिए कार्यरत है। ये एक पॉइंटर इंस्टीट्यूट के इंटरनेशनल फैक्ट एंड चेक द्वारा विकसित किया गया एक एप्लीकेशन है जिसे व्हाट्सएप के द्वारा लॉन्च किया गया है और ये गलत सूचना के प्रसार को रोकने के लिए कार्यरत है। अगला प्रश्न आपके सामने, हाल में ही किस देश ने the long march 5B नामक रॉकेट का लॉन्च किया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है चीन। हाल में ही चीन ने the long march 5B नामक रॉकेट को लॉन्च किया है। यह एक बड़ा वाहक रॉकेट है जिसे चीन ने लॉन्च किया है। ये चीन की जो अंतरिक्ष की पीढ़ी है उसको और आगे ले जाएगा ये रॉकेट। इस रॉकेट का लंबाई जो है वो तिरपन दशमलव सात मीटर लंबा है और ये आठ सौ उनचास टन का द्रव्यमान का वजन इसके साथ में एक कार्गो रिटर्न मॉड्यूल को भी ले गया है। चलिए इस प्रश्न से हमें इतनी जानकारी मिलती थी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न, हाल ही में फ्लिपकार्ट के नए सीईओ कौन नियुक्त हुए हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है श्री राम वेंकटरमन। श्री राम वेंकटन रमन ये इनका नाम है। ये आप तस्वीर में देख रहे हैं फ्लिपकार्ट के नए सीईओ जो कि श्री राम वेंकटरमन नियुक्त हुए हैं। अब बात आती है फ्लिपकार्ट की, तो इसकी स्थापना 2007 में सचिन बंसल व बिन्नी बंसल के द्वारा की गई थी। ये एक ऑनलाइन मार्केटिंग कंपनी है जहां से आप परचेजिंग करते हैं। हाल में ही ऑपरेशन समुद्र सेतु किसने शुरू किया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है भारतीय नौसेना। भारतीय नौसेना ने ऑपरेशन समुद्र सेतु की शुरुआत की है। बात अगर भारतीय नौसेना की हुई है तो इसके जो प्रमुख हैं उनका नाम है एडमिरल करमवीर सिंह। एडमिरल करमवीर सिंह। अगला प्रश्न आपके सामने, हाल ही में विश्व युद्ध दो के पदक से किस देश के शासक को सम्मानित किया गया है? तो इसका सही उत्तर है नॉर्थ कोरिया के शासक तानाशाह शासक जिनका नाम है किम जोंग। किम जोंग को रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने विश्व युद्ध दो के पदक से सम्मानित किया है।
इसी प्रश्न के साथ मैं इस वीडियो का समापन करता हूँ और आशा करता हूँ आप लोग को मेरी द्वारा दी गई जानकारियाँ अच्छी लगी हो। अगर आप लोग को मेरी द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी है, हेल्पफुल लगी है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आप इस वीडियो को उन लोग तक ज़रूर पहुंचाइए जिन लोगों को इस वीडियो की खासता जो सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं उनको बहुत ज़रूरत होगी, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को उन तक ज़रूर पहुंचाइएगा। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।